नमस्कार किसान खेती बारी इस चैनल में आपका स्वाकत है और हम आज आपको सिखाएंगे बीज उगाने का नमस्कार किसान बंधू आज हम लोग किसान खेती बारी चैनल के माध्यम से लीची के दीज में अंकुरण कैसे लगाएं और उसे एक अच्छा और स्वस्थ लीची का पौधा कैसे पाएं इसके बारे में जानकारी देंगे सबसे पहले हम उपजाओं मिट्टी के कुछ अंस कमपोश्ट और कीट नासक का मिशरण बनाकर किसी भी थैले में या बेकार पड़े प्लास्टिक के गलास में इसे भर लेंगे ऐसे करके हम सबसे पहले थैले का निर्मार करेंगे जिस भी माध्यम से हो सके थैले का निर्मार करके हम लोग रखेंगे उसके बाद इतना सक से परिजीमित करके हम लोग बीजों में को 24 घंटे पहले रखे हैं जिससे इसके अंदर की टाडू न लगे और हमारे बीज स्वस्त तरीके से अंकुरण ले सके इसके लिए हमें इसे निकाल कर इन्हें अंकुरण के मुख को उपर करके उतना ही दबाना है जिससे इसे आसानी से अंकुरण ले सके घर में कैसे तयार करें लीची के बीज या अन्यक्योई भी बीज हम अपने चैनल के माध्यम से आपके साथ लगातार बने हुए हैं जिससे हम लोगों घर में ही पौधेशाला का निर्माट कर सके इस तरह हम लोगों ने लीची के बीज को इस थैले में डाल दिया इसमें जल के परबंधन के लिए और हवा के आदान परदान के लिए कम से कम एप थैले में पांच या छे जग़ छिद्र कर देंगे और उसके बाद खलका एस्प्रे हम लोग इस पौधे इस थैले के उपर बीज के उपर डाल देंगे जिससे जो नमी अगर इसमें उप्यूक्त ना हो वो नमी इसको प्राप्त हो सके इस तरह करके हम लोग आगे के वीडियो में दिखाएंगे किसका अंकुरण कैसे हुआ और इसमें किस-किस किट नासक को मिला कर जैविखादों को मिला कर हम नया पौधा तयार कर रहे हैं लगातार बने रहे हैं किसान खेती बारी चैनल के माध्यम से जिसमें बीजों के अंकुरण से लेकर नय नय पौध साला के बारे में जनकारी लगातार मिलती रहती है और हम आज आपको सिखाएंगे बीज उगाने का और यही हमारी लिच्ची की बीज है और इसमें सब यह उगेंगे तो उगेंगे तो इसमें अच्छी सी